मैं आपको दिखा रहा हूँ ये छप्पर। इस छप्पर को चार दीवारी के, आप देखिए, गोबर की लिपाई है, मिट्टी की दीवार है, उसके ऊपर इस छप्पर को डाला गया है। इस छप्पर को डालने के लिए एक ग्रामीण को एक साल तक पैसा कमाना पड़ता है। ये छप्पर फ्री में नहीं मिल जाता है। इस छप्पर को डालने के लिए भी साल दो साल तक पैसा इकट्ठा करना पड़ता है, तब वो बांस खरीद पाता है गांव से जाके। आप देख रहे हैं बांस, इन बांस को खरीद पाता है, इस घास को लेकर आ पाता है, तब जाकर ये छप्पर डलता है। आज़ादी के बहत्तर साल हो चुके हैं। बहत्तर साल बाद भी जो सरकारें रही हैं, देश में केंद्र की जो सरकार रही, कांग्रेस सरकार रही, और वर्तमान में पिछले लगभग साढ़े सात साल से बीजेपी की सरकार है। मैं आज पहुंचा हूं उत्तर प्रदेश, दिल्ली से चला लखनऊ, लखनऊ से चला हरदोई, और हरदोई के सांडी देहात में हूं मैं। और मैं आपको जो दिखा रहा हूं दृश्य है, ये जो मेरा बहुजन समाज है वो जाग जाए। ये वीडियो बनाने का जो मेरा मकसद है, वो मकसद है मात्र इतना सा कि आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी बहुजन समाज की जो प्रतिनिधित्व है, जिसके ऊपर दिल्ली एनसीआर जैसे बड़े महानगरों में, मुंबई जैसे महानगरों में लोग सवाल उठाते हैं, ये उनके लिए आँख खोलने वाली वीडियो है। मैं चाहूँगा मेरे साथ ज्योति अंबेडकर हैं, मेरी रिपोर्टर हैं, वो दिखाएं ज़रा मेरे पीछे जो घर हैं। आप आइए ज्योति, आराम से आना नीचे। आप देख रहे हैं, मतलब इतने बड़े महानगर हरदोई, जिसको हम कहते हैं, जो हरदोई है वो अपने आप में एक पवित्र भूमि है। मूल निवासी आदिवासी, जो मूल निवासी जो आदिवासी हमारे राजा रहे हैं हिरण्यकश्यप, जिनको इतिहास में, किस इतिहास में, जो ब्राह्मणी इतिहास है उसमें उनको एज ए विलन, एक विलन के रूप में दिखाया है। और मैं आपको लेकर आया हूँ यहाँ पर, आप देखिएगा इस समय भी आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी झोपड़ियाँ पड़ी हैं। सरकार ने सरकारी लैट्रिन तो बनाई है, लेकिन उनकी व्यवस्था पूरी नहीं है। मैंने उनकी वीडियो नहीं ली है। मेरे साथ कुछ महिलाएं, आप आइए बाहर, मेरे साथ कुछ महिलाएं हैं, इनसे बात करेंगे। ये अनकट वीडियो है आपके लिए। आप देखिए, बकरी लोग पालते हैं क्योंकि भैंस पालने की, गाय पालने की शायद इनकी अकूत नहीं है। बकरी के दूध से बच्चे पलते हैं। क्या नाम है आपका?
आशा देवी।
अरे पल्ला उतार लीजिए भाई, क्या दिक्कत है? थोड़ा घूम जाइए, इधर घूम जाइए, कोई बात नहीं, घूम जाइए, पल्ला उतार लीजिए। हमारे दर्शक देखें मैं किससे बात कर रहा हूँ। क्या नाम है आपका?
आशा देवी।
अद्दा देवी। अद्दा देवी, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। आइए ज्योति इधर आइए। अच्छा मुझे ये बताइए, जहाँ पर आप रह रहे हैं यहाँ पर लैट्रिन की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था कैसी है?
हम्म। लेटरिन कहाँ आई यहाँ?
सरकार ने नहीं बनवाई? सरकार ने लैट्रिन के ऊपर अरबों रुपए खर्च किए हैं, आपके घर में नहीं बनी?
नहीं।
कहाँ है आपका घर, दिखाइए।
जो का है घर हमारो?
आइए चलिए, आइए चलिए। साथियों, मैं यहाँ पर पोल खोल रहा हूँ सरकार की उस नीति की जिसमें सरकार कहती है कि उन्होंने लैट्रिन बाथरूम बनवाए हैं गांव-गांव में जाकर, देहात क्षेत्रों में जाकर। लेकिन आज जब मैं इस गांव में पहुंचा हूं तो मैं आपको दिखाऊंगा सरकार की जो हमारे मोदी जी हैं जो मन की बात करते हैं, मन की बात होती क्या है टीवी पर और हकीकत में ज़मीनी स्तर पर क्या है। मैं चाहूँगा ज्योति अंबेडकर एक बार दिखाए ज़रा फर्श पर किस तरीके से फर्श पर जो बकरी का गोबर या गाय का गोबर जो होता है उसे लिपाई की गई है। ये हमारी पुरानी संस्कृति है कि हमारे बच्चे, छोटे छोटे बच्चे जब गांव में, देहात में जो छोटे बच्चे, जरा ज्योति एक बार दिखाना इनको, बच्चे छोटे बच्चों को, जब ये सर ये घर में घूमते हैं तो गोबरी की लिपाई होती है जिससे कि जो कीड़े हैं, जो मच्छर हैं, वो मर जाते हैं। और एक बार मैं चाहूँगा दिखाएं ज़रा इधर, ये हमारी छोटी बिटिया पानी खींच रही है, ज़रा नलके को दिखाइए, ज़रा थोड़ा पास से दिखाइए ये कैसा नलका है, इसको दिल्ली वाले देखें, महानगर, बेटा खींचिए ना ज़रा पानी, पानी चलाओ।
चलाओ चला।
आप देख रहे हैं कितनी मेहनत इस बेटी को करनी पड़ रही है इस पानी को खींचने में। अरे साहब, जो कैमरा सीधा पकड़ी ज्योति, जो जो परेशानी है, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं नागरिकों के लिए देश के, जल, ज़मीन, जलवायु, वो तो दीजिए कम से कम। आप कहते हैं make in India, digital India, जिस डिजिटल इंडिया की आप बात करते हैं उस डिजिटल इंडिया को दिखाइए तो सही। ज्योति जरा एक बार दिखाइए छप्पर, आप देखिएगा कि सिर पर छत नहीं है। ज्योति एक बार इस छप्पर को दिखाइएगा, ये बांस का बना हुआ छप्पर है जिसमें मेरा खुद का बचपन गुजरा है। और इस बचपन में मैं आपको क्या बताऊं कि ऊपर चढ़ने के लिए भी आप देखिए सीढ़ियाँ कैसे कैसे बनाई हैं। और आज भी जो जो पशुओं के लिए जो नारा, पशुओं के लिए आप आइए इधर, जो पशुओं के लिए जो चारा है, मैं चाहूँगा दिखाएं ज़रा एक बार मशीन को इसको।
यहाँ पर चारा रखते हैं और चारा मशीन में चलता है और इस तरीके से जब घुमाते हैं तो वो चारा कटता है। मैंने अपने बचपन में, अपनी जवानी में ये मशीन बहुत चलाई है। आजकल तो इसको ट्रैक्टर से जोड़कर, मशीनों से जोड़कर, मोटर से जोड़कर ऑटोमेटिक कर दिया गया है, लेकिन इस गांव में आज भी इसको हाथ से चलाया जाता है। हम चलते हैं, हम चलते हैं दोबारा अद्दा देवी जी के साथ में। अद्दा देवी जी, गांव में आप रहती हैं, लैट्रिन बाथरूम के लिए सुबह कितने बजे उठती हैं, कैसे कैसे करते हैं, कहाँ कहाँ जाते हैं?
खेत जात।
खेतों में जाते हैं।
हाँ।
कितने किलोमीटर दूर खेत है?
खेत हैं गाँव से रे बहुत दूर है।
मतलब सुबह सुबह कितने बजे उठ जाते हैं?
सवेरे उठत कनो चार बजे।
सुबह चार बजे उठते हैं खेतों में।
हाँ।
मतलब कौन कौन लोग जाते हैं आपके साथ में?
बिटिया हमारे जाते हैं हम जात बच्चा हमारे जात।
बहू जाती है, मतलब घर की सारी महिलाएं सुबह सुबह चली जाती हैं।
हाँ। हाँ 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 सवेरे सवेरे चले जाते सब लोग।
हिंदी फिल्मों में पिछले साल एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी, एक एक वीडियो वायरल हुई थी लोटा पार्टी। आपने वो वीडियो देखी होगी। सुबह सुबह महिलाएं निकलती हैं घर से और और लोटा पार्टी उसका नाम दिया गया था।
यहाँ कौन कॉलोनी कॉलोनी फालोनी भाई कोई नहीं कानो कुछ प्रधान देत कानो कॉलोनी लोग देत नहीं।
लोटा पार्टी, लोटा पार्टी उस फिल्म का नाम दिया गया था, उस गाने का। वो सुबह सारी महिलाएं जाती हैं लोटा लेकर, और आज भी आज़ादी के बहत्तर साल बाद भी ये महिलाएं घर से पानी लेकर जाती हैं, खेतों में जाती हैं, और इनके साथ उस समय क्या-क्या होता है आप मुझे बताइए। जब आप खेतों में जाती हैं डर डर रहता है?
डर अंधेरे उजरे डराता ही है सब लोग संग संग जात तब नहीं डरात मान लो।
तो जंगल में आप लोग बैठते हैं, वहाँ पर लाइट नहीं होती है,
लाइट आइट कुछ नहीं तार फार निरे लगे खेतन में यहाँ लचके घुसो धोती वोती सब नुची जाती हैं संग में यहाँ।
तो सांप वगैरह बिच्छू,
हाँ सब कानो मिलते हैं सांप मिले बिड़ा कोड़ा वही लगे बच्चन के यहाँ संग लेके जाओ चार दाई लगे जाओ एक दाई। हाँ।
तो कभी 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 जब वापस आप आते हो तो लोग छेड़ते भी होंगे?
और का।
नहीं, लोग लोग छेड़ते हैं, मतलब जो जो असामाजिक तत्व हैं, जो नालायक किस्म के लोग हैं, जो महिलाओं को देखकर फफ्तियाँ कसते हैं, महिलाओं पे महिलाओं को छेड़ते हैं, कभी कभी वो कुछ दुस्साहस भी करते होंगे, ऐसा होता है?
हाँ। हाँ हाँ। हाँ बता का हाँ। हाँ कत नहीं का। हाँ ऐसा होती है।
अभी भी होता है?
हाँ अब का कुछ और ही गो।
चलिए, मीडिया के सामने अच्छी तरीके से बात नहीं कर पा रहे हैं। मैं कुछ और बच्चों से बात करूंगा। मैं चाहूँगा कि एक एक कुछ और भी महिला यहाँ पर हैं, इनसे मैं जानने की कोशिश करूँगा। आज ही थोड़ा बाहर आ जाइए, मैं दिल्ली से आया हूँ आपसे बात करने के लिए। रुक जाइए। क्या नाम है आपका?
सोनी।
सॉरी, पढ़ते हो?
अब नहीं अब नहीं पढ़ते नहीं।
अब नहीं पढ़ते हो? पहले पढ़ते थे? कौन सी क्लास में?
यही ऐसे सरकारी वाले।
नहीं, सरकारी स्कूल में आप पढ़ते थे। सरकारी स्कूल में कितने तक का सरकारी स्कूल था?
अरे कितनी क्लास तक पढ़े हो भाई? हंसो मत।
हम पाँचों लोग पढ़े हैं बस।
अरे रुको भाई, कितनी क्लास तक पढ़े हो?
हम पाँचों लोग पढ़े हैं।
पांचवा तक। उससे उससे आगे क्यों नहीं पढ़े?
हाँ। उससे आगे पढ़े ही नहीं।
घर वालों ने नहीं पढ़ाया या कुछ कुछ वजह थी?
नहीं पैसे नहीं थे।
ये सरकार की ज़िम्मेदारी में आता है। देश के नागरिकों को आठवीं क्लास तक की मुफ़्त शिक्षा, कम से कम छठी, सातवीं क्लास तक की मुफ़्त शिक्षा ये सरकार की ज़िम्मेदारी में आता है। ये तो मात्र एक बिटिया है गाँव की, जिससे मैं पूछ रहा हूँ, लेकिन अगर इस तरीके से हम सर्वे करेंगे आगे जाके तो हमें लगेगा कि भारत के हर, भारत के हर गाँव में इस तरह की दुर्दशा है। क्यों नहीं पढ़े भैया आप आगे?
पैसा नहीं थे तब का।
किसने मांगे पैसे?
प्रधान ने।
प्रधान ने क्यों मांगे पैसे? स्कूल तो फ्री है, सरकार कहती है फ्री है, आपके लिए छात्रवृत्ति मिलती है, आपको सरकार से अनुदान मिलता है, सरकार से सहायता मिलती है, फिर भी आप नहीं पढ़ पाए।
कॉलोनी के पैसा मांगे।
चलिए, बहुत सारे आरोप यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, क्योंकि ये मैं पहली बार यहाँ पर पहुँचा हूँ और ये ग्रामीण लोग नहीं, मुझे लगता है कि मीडिया की भाषा को समझते हैं। तो मुझे लगता है कि हमें इस ओर विशेष ध्यान देना होगा। Samta Awaaz TV की मुहिम है ये कि हम आपको गांव-गांव जाकर, शहर-शहर जाकर दिखाएँ किस तरह से आज भी हमारे लोग इन छप्परों के नीचे ज़िंदगी व्यतीत कर रहे हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ ये छप्पर, इस छप्पर को चार दीवारी के आप देखिए, गोबर की लिपाई है, मिट्टी की दीवार है, उसके ऊपर इस छप्पर को डाला गया है। इस छप्पर को डालने के लिए एक ग्रामीण को एक साल तक पैसा कमाना पड़ता है। ये छप्पर फ्री में नहीं मिल जाता है। इस छप्पर को डालने के लिए भी साल दो साल तक पैसा इकट्ठा करना पड़ता है, तब वो बांस खरीद पाता है गांव से जाके। आप देख रहे हैं बांस, इन बांस को खरीद पाता है, इस घास को लेकर आ पाता है, तब जाकर ये छप्पर डलता है। मेरा ये वीडियो दिखाने का मात्र इतना उद्देश्य है कि 2022 में चुनाव आ रहे हैं, अगर आपको इन छप्परों से निजात चाहिए तो आपको वोट किसको देनी है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। उत्तर प्रदेश में इतिहास लिखा गया है बहुजनों का। सम्राट अशोक से, सम्राट अशोक के बाद आज तक इतिहास में कोई ऐसा बहुजन महापुरुष नहीं हुआ है जिसने बहुजनों का इतिहास लिखा हो। दिल्ली से लेकर लखनऊ तक बहुजनों का इतिहास लिखने वाली एकमात्र हमारी नेता हैं। और मेरी मुहिम है इस बात की कि इस बार 2022 में अगर आपने चाहा तो गांव-गांव, गली-गली, कस्बे-कस्बे हमारे समाज की छतों पे से ये छप्पर उतर जाएंगे। इन छप्परों की जगह पक्की छत आ पाएगी, लेकिन उसके लिए प्रयास आपको करना पड़ेगा। जैसा कि मैंने सुबह अपनी फेसबुक वीडियो पर एक वीडियो डाली स्वर्ग जाना हर कोई चाहता है, लेकिन मरना कोई नहीं चाहता। अरे मरेंगे तो स्वर्ग जाएंगे भाई, प्लॉट तो स्वर्ग में सभी को चाहिए। काहे नहीं अपनी वोट लगवाते हैं? अपनी वोट की तैयारी कीजिए, अपने आधार कार्ड को अपडेट कीजिए, अपने पेपर्स को पक्का कीजिए और हाँ, वोट वाले दिन अद्धा पौवा में बिक मत जाना। हर हाल में अपने घर को छोड़कर वोट डालने जरूर जाना। और वोट आपको कहाँ डालनी है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। सत्ता आपकी होगी तो अधिकार आपके होंगे, घर आपका होगा। बस इतनी सी अपील मेरी आपसे है। अपने सहयोगी ज्योति अंबेडकर के साथ मैं हरदोई से धन्यवाद। सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल Samta Awaaz TV को, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें सबसे पहले हमारी वीडियो देखने के लिए।